हेलो स्टूडेंट्स, आज फिर मैं नए टॉपिक के साथ second order differential equation with variable coefficient, और इसके अंदर आज हम मेथड पढ़ने वाले हैं reducible to normal form change of dependent variable method. इसका नाम ये भी है change of dependent variable method भी बोलते हैं, या फिर Reducible to normal form वाला मेथड भी है। Second Order Differential Equation के अंदर मैंने ये तीसरा वीडियो है, इसके ऊपर मैंने आपके सामने homogeneous, reducible to homogeneous, exact और change of independent variable method मैंने आपके सामने डिस्कस किए हैं। जहां पे पार्ट ऑफ सीएफ नॉन होता है वो भी मैंने आपके सामने डिस्कस किया है। और अब मैं आपके सामने एक नया मेथड डिस्कस करने वाला हूं, change of dependent variable method. Change of dependent variable method होता क्या है और ये हम कब अप्लाई करते हैं, ये आप समझने की कोशिश करिए। हमारी Differential Equation जो सेकंड ऑर्डर है, वेरिएबल कोएफिशिएंट में ये फॉर्म होती है। अगर ये फॉर्म है और यहां सबसे पहले हम आई की वैल्यू निकालेंगे, किसकी वैल्यू निकालेंगे? आई। आई की वैल्यू आएगी q minus one by two d p by d x minus p square by four. अगर ये वैल्यू कांस्टेंट आ रही है, क्या आ रही है? कांस्टेंट, या फिर कांस्टेंट बाय एक्स स्क्वायर आ रहा है, ये बहुत रेयर केस में होगा, पर नॉर्मली इसकी वैल्यू किसके बराबर आएगी? कांस्टेंट आएगी। तो ये मेथड यूज करते हैं। अगर ये वैल्यू कांस्टेंट आ रही है तो हम करेंगे क्या, हम सबसे पहले इसका पार्ट ऑफ सीएफ निकालेंगे। यहां पे पार्ट ऑफ सीएफ, इससे पहले वाले मेथड में मैंने आपको पार्ट ऑफ सीएफ क्या, हम पहले कंडीशंस लगा देते, one plus p plus q is equal to zero, या फिर one minus p plus q is equal to zero, या p plus q x is equal to zero. वहां अलग अलग कंडीशन पे उसका अलग अलग पार्ट ऑफ सीएफ हुआ करता था। बट यहां ऐसा नहीं है, यहां पे पार्ट ऑफ सीएफ क्या होगा, फिक्स होगा और उसकी वैल्यू होगी one minus u is equal to e की power minus one by two p d x. ये इसका पार्ट ऑफ सीएफ होगा। एंड then इसका जो कंप्लीट सॉल्यूशन होगा वो होगा y is equal to u into v। हमारे पास u की वैल्यू तो आ गई, अब हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, v की वैल्यू निकालनी। हम यहां से y dy by dx और d2y by dx square की वैल्यू उठा के यहां रखेंगे तो हमारी एक इक्वेशन बनेगी d2v by dx square is equal to i y i v is equal to r by u। यहां पे ये कंडीशन बनेगी d2v by dx square plus i v is equal to r by u। इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे और यहां से हम किसकी वैल्यू निकालेंगे, v की वैल्यू निकालेंगे। ये v की वैल्यू उठा के यहां रखेंगे, हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन हो जाएगा। मैं फिर से एक बार एक्सप्लेन कर दूं, ये हमारा second order differential equation with variable coefficient में Reducible to normal form या change of dependent variable method है। इस मेथड में हम सबसे पहले i की वैल्यू निकालते हैं। अगर ये कांस्टेंट आता है या कांस्टेंट बाय एक्स स्क्वायर आता है तो यहाँ पे हम इसका जो पार्ट ऑफ सीएफ होता है वो ये होता है। एंड then इसका complete solution y is equal to u into v होता है। U की वैल्यू यहां से मिलेगी और v की वैल्यू ये इक्वेशन जब y और dy by dx और d2y by dx square की वैल्यू उठा के यहां रखेंगे तो ये इक्वेशन बनेगी, यहां से हमें v की वैल्यू मिलेगी और ये v की और u की वैल्यू यहां रखेंगे तो हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन मिलेगा। इस पे मैं आपके सामने दो या तीन क्वेश्चन अभी करता हूं तो आपको और भी समझ में आएगा।
अब यहाँ पे दो क्वेश्चंस मैं आपके सामने ले रहा हूं। फर्स्ट क्वेश्चन है d2y by dx square minus two tan x dy by dx plus five y is equal to e की पावर x sec x। सबसे पहले हम यहाँ देख लेते हैं p की वैल्यू कितनी है। आपके पास p की वैल्यू है माइनस का टू टेन एक्स, q की वैल्यू आपके पास है फाइव एंड r की वैल्यू है आपके पास e की पावर sec x। मैंने आपके सब सामने सबसे पहले बताया था हम i की वैल्यू निकालेंगे। So I is q minus one by two dp by dx minus p square by four की वैल्यू निकालेंगे। सो स्टूडेंट्स देखिए हम क्या करेंगे, q की वैल्यू फाइव है minus one by two dp by dx, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये टेन एक्स का आएगा सेक स्क्वायर एक्स माइनस यहाँ आएगा, इसका स्क्वायर करेंगे, so this is four tan square x upon four and then simplify करेंगे, सो फाइव एंड टू से टू कैंसल, सेक स्क्वायर एक्स और यहां से कैंसल तो कितना आएगा ये tan square x, और we know that sec square x minus tan square x is one, so the value is five plus one is equal to six. So this is constant. अगर कांस्टेंट है तो हम ये मेथड यूज कर सकते हैं और ये मेथड यूज करेंगे तो यहां से हमारे पास आई की वैल्यू तो कितनी आ गई, सिक्स आ गई। अब हम यहाँ पे पार्ट ऑफ सी एफ लेंगे इसका। सो पार्ट ऑफ सी एफ कितना होता है, पार्ट ऑफ सी एफ होता है u is equal to e की power minus one by two p d x, that is e की power minus one by two, p की वैल्यू कितनी है minus two tan x d x, और हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे। So u is equal to minus minus cancel, two से टू कैंसल, तो ये आएगा e की power log sec x and then इसको कैंसिल करेंगे तो ये आएगा आपके पास sec x। Now ये इसका पार्ट ऑफ सी एफ आया। Then आपको बताया था इसका complete solution, let complete solution of equation is कितना आएगा यहाँ पे, y is equal to u into v, that is sec x into v। अब यहां पे हमें क्या करना है, v की वैल्यू निकालनी। अब ये v की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहां से y dy by dx and d2y by dx square की वैल्यू इस इक्वेशन में रखेंगे तो हमारे पास जो इक्वेशन रिड्यूस होती है वो होती है d2v by dx square plus iv is equal to r by u। अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो यहां आएगा d2v by dx square, d2v by dx square plus i की वैल्यू हमारे पास कितनी आई है six is equal to r, r is e की power x sec x upon u, that is sec x, and sec x से sec x क्या होगा कैंसल, और हमारे पास जो Differential Equation मिलेगी वो d square plus six v is equal to e की पावर x। हम यहाँ पे इसकी एक्सिलरी इक्वेशन लिखेंगे। सो एक्सिलरी इक्वेशन यहाँ पे होगी m square plus six, so m की वैल्यू होगी आपके पास plus minus root six iota, तो इसका जो सी एफ होगा वो होगा v is equal to c one cos root six x plus c two sine root six x. अब हम इसका पी आई निकालेंगे। सो पी आई देखेंगे आप, पी आई क्या आएगा इस क्वेश्चन का, पी आई आएगा v is equal to, ये पूरी सिंबॉलिक फॉर्म कहां लेके जाएंगे नीचे, सो e की power x upon d square plus six, and जहां d है वहां वन रखेंगे, सो e की power x one plus six that is e की power x upon seven. Then final answer आएगा आपका C F plus P I. So v is equal to C F हमारे पास आया यहाँ पे c one cos root six x plus c two sine root six x plus e की power x upon seven. Then answer क्या होगा, यहाँ पे देखो हमारा आंसर क्या आ रहा है, sec x into v. So by equation number one हमारा जो कंप्लीट सॉल्यूशन होगा वो होगा sec x into c one cos root six x plus c two sine root six x plus e की power x upon seven. So ये हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन आएगा। मैं फिर से बता दूं, यहाँ पे हमने i की वैल्यू निकाली, i की वैल्यू कांस्टेंट आई, अगर कांस्टेंट आते है इसका पार्ट ऑफ सी एफ ये होता है, एंड then इसका पार्ट ऑफ सी एफ से इसका पार्ट ऑफ सी एफ आया sec x, then इसका कंप्लीट सॉल्यूशन होता है u into v, that is sec x into v, and then y dy by dx और d two y by d x square की वैल्यू इस इक्वेशन में रखते हैं तो हमारी इक्वेशन इसमें कन्वर्ट होती है। यहाँ पे i r by u की वैल्यू सब रखने पर हमारे पास ये इक्वेशन मिली। यहाँ से इसका सी एफ और पी आई निकाला तो हमारा v का वैल्यू ये आया, ये v की वैल्यू उठा के यहाँ रखेंगे तो हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन आएगा। अब मैं आपके सामने एक और क्वेश्चन लूंगा, ये वाला, एक बार आप ये नोट करिए फिर मैं आपको बता दूं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप यहाँ पे d two y by d x square minus four x d y by d x four x square minus one y minus three e की power x square sine two x. यहां आप देखेंगे तो आपके पास p की वैल्यू मिल रही है माइनस का फोर एक्स, q की वैल्यू मिल रही है आपके पास four x square minus one and r की वैल्यू मिल रही है आपके पास minus three x square sine two x. अब यहां पे सबसे पहले मैंने आपको बोला है सॉल्यूशन में हम क्या करेंगे, सबसे पहले i की वैल्यू निकालेंगे। I का फार्मूला क्या होता है, q minus one by two d p by d x minus p square upon four. So what is value of q is four x square minus one minus one by two d p by d x, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो माइनस का फोर आएगा, सो माइनस फोर माइनस इसका स्क्वायर करेंगे, so this is sixteen x square upon four. आप सिंप्लीफाई करेंगे सो ये आएगा four x square minus and then minus minus plus two आएगा आपके पास, and then this is minus का four x square minus four x square, four x square cancel. So हमारे पास जो आई की वैल्यू आई वो कितनी आई, one I, which is constant, मतलब हम ये मेथड यूज कर सकते हैं। Then part of C F कितना होगा इसका, पार्ट ऑफ सी एफ होगा u is equal to e की power minus one by two p d x. Then u is equal to e की power minus one by two, p की वैल्यू आपके पास है माइनस का four x d x. Then इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा आपके पास माइनस का minus plus two and then x का जो इंटीग्रेशन होगा वो आएगा एक्स स्क्वायर बाई टू। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो u की जो वैल्यू आएगी वो आएगी e की power x square. So the complete solution of this equation is Complete solution of equation is y is equal to u into v, then y is equal to u की वैल्यू आपके पास e की पावर x स्क्वायर आ रही है इंटू v। नाउ अब हम क्या करेंगे, y dy by dx and d2y by dx square की वैल्यू इस इक्वेशन में रखेंगे तो हमारे पास जो ये हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन है, सो इसको हम इक्वेशन नंबर वन लिख लेते हैं। देन ये रखने पर हमारे पास जो इक्वेशन आएगी वो आएगी d2v by dx square plus p, uh, not p, it's i, v is equal to r by u. Now d2v by dx square plus i की वैल्यू हमारे पास कितनी है ये one, and r is, what is the value of r is minus का this sin 2x upon u की वैल्यू हमारे पास कितनी है e की पावर माइनस एक्स स्क्वायर। ये e की पावर माइनस एक्स स्क्वायर से e की power minus x square cancel, then इसको हम रखेंगे तो ये आएगा हमारे पास d square plus one into v is equal to minus three sine two x. Now इसका हम सी एफ निकालेंगे, एक्सिलरी इक्वेशन लिखेंगे, ये आएगा m की वैल्यू आपके पास आई प्लस माइनस आयोटा, देन इसका जो सी एफ आएगा वो आएगा c one cos x plus c two sine x. Then हम इसका पी आई निकालेंगे तो ये आएगा minus three sine two x divided by d square plus one. Sine के पी आई में मैंने आप मैंने आपको वीडियोस बनाए हैं differential equation with constant coefficient, वहां पे आपको पता पड़ेगा कि मेरे आ, जो वीडियोस है उसमें आपको आइडिया लगेगा कैसे हम साइन और कॉस के पीआई निकालते हैं, तो वो वीडियो आपको रेफर करना पड़ेगा। मैं सीधा लिख रहा हूं यहाँ पे, ये आएगा थ्री साइन टू एक्स, जहां डी स्क्वायर वहां माइनस फोर रखेंगे, स्क्वायर करके माइनस रखते हैं, सो माइनस फोर प्लस वन, तो यहां से हमारी वैल्यू आएगी sine two x. Then final answer आएगा v is equal to C A plus P I. So C F हमारा आ रहा है c one cos x c two sine x plus sine two x. Then complete solution by equation number one. इसका कंप्लीट सॉल्यूशन क्या था, e की power x square into v, into v. So ये v की वैल्यू उठा के रखेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो आएगा c one cos x plus c two sine x plus sine two x. So इस तरह से इस टाइप के क्वेश्चंस को हम सॉल्व करते हैं। एक क्वेश्चन मैं आपके सामने लूंगा, देन फिर हम नए टॉपिक पे चलेंगे। सो, एक और क्वेश्चन देखिए आप यहाँ पे, d two y by d x square plus one by x power one by three, this is x power one by three, okay, x power one by three d y by d x plus one by four x power two by three minus six x power four by three minus six by x square y is equal to zero. यहाँ पे आप देख रहे हैं p की वैल्यू हमारे पास है one upon x power one by three, q की वैल्यू हमारे पास है four x power two by three minus six x power four by three minus six by x square, और आप देख रहे हैं इसका आर जीरो, बिकॉज इस साइड में जो वैल्यू है वो क्या है, जीरो है। हम सबसे पहले यहाँ पे क्या करेंगे सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन में हम निकालेंगे आई की value, that is q minus one by two d p by d x minus p square by four, and check करेंगे इसकी वैल्यू किसके बराबर आ रही है। So q is one by four x power two by three minus one upon six x power four by three minus six by x square minus one by two d p by d x. इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो x power one by three one upon है, ऊपर ले जाएंगे, देन यहाँ पे क्या आएगा वन बाई टू है, देन ये आएगा आपके पास माइनस का one by three x power minus one होगा, minus one by three minus one, so this is minus का four by three power and then minus one by four p square, इसका स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा x power two by three. जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ से आपके पास वैल्यू आएगी, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, one upon four x power two by three minus six x power four by three minus six by x square minus minus plus one upon x power four by three minus four upon x power two by three. ये टर्म से ये टर्म कैंसिल, ये टर्म से ये टर्म कैंसिल, सो आई की value minus six by x square. Normally मैंने आपको बोला था कि आई की वैल्यू कांस्टेंट आती है, पर कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहां पे कांस्टेंट बाय एक्स स्क्वायर आती है। Clear? So constant by x square वाले कंसेप्ट में भी हम इस टाइप के इस मेथड को यूज कर सकते हैं। कैसे, देखिए आप आगे। हम अगर ये आता है तो इसका जो पार्ट ऑफ सी एफ होगा वो कितना होगा, पार्ट ऑफ सी एफ होगा ई की power minus one by two d p by p d x, sorry, then यहाँ पे इसकी जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, u is equal to e की power minus one by two p, p की वैल्यू हमारे पास आएगी वन अपॉन एक्स है तो इसको मैं ऊपर ले लेता हूँ x power one minus one by three d x, then इसको सॉल्व करेंगे आप तो ई की पावर माइनस वन बाई टू और ये आएगा आपके पास x power minus one by three plus one upon minus one by three plus one. इसको आप सॉल्व करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आएगी ई की पावर माइनस, ये आपके पास आएगा थ्री टू एंड then two से टू तो माइनस का minus minus plus, this is three by four e की पावर सॉरी एक्स की power two by three. So this is part of C F. यहाँ से इसकी वैल्यू टू बाई थ्री आएगी, थ्री ऊपर गया, टू टू फोर हो गया, देन uh, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो x power two by three आएगा। देन इसका कंप्लीट सॉल्यूशन होगा आपके पास, क्या आएगा इसका complete solution, y is equal to u into v, and then हम जानते हैं कितना होगा, y is equal to u की वैल्यू आपके पास कितनी आई है, e की power three by four x power two by three. ये हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन इनटू क्या आएगा यहाँ पे v। देन आप क्या करेंगे, यहां से हमारे पास y dy by d x और d two y by d x square की वैल्यू उठा के रखेंगे तो आपकी जो इक्वेशन आएगी वो क्या आएगी, ये हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन है। यहाँ हमें किसकी वैल्यू रखनी है, इसको इक्वेशन नंबर वन रखिए, d two v by d x square plus I v is equal to r by u, आप ये वैल्यू उठा के रखेंगे। So d two v by d x square, I की वैल्यू आपके पास कितनी आई है, minus six by x square v, और आर की वैल्यू आपके पास जीरो है तो उसका कोई मतलब नहीं बनता है। नाउ अब इसका ये कांस्टेंट कोएफिशिएंट नहीं है, ये वेरिएबल कोएफिशिएंट है, तो हम यहाँ पे सबसे पहले इसको होमोजीनियस में रिड्यूस करेंगे। तो आप देखेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व आएगा x square d two v by d x square minus six v is equal to r. आप जानते हैं इस टाइप की जो इक्वेशन होती है वो क्या होती है, होमोजीनियस होती है। उसको हम किस तरह सॉल्व करते हैं, let x is equal to e की पावर z और z is equal to log x।
और यहाँ पे ये जो x square d two v by d x square होगा, इसकी वैल्यू किसके बराबर होगी, d into d minus one into v, and d जहां पे डी जो होता है वो क्या होता है, डी बाय डी की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, डी बाय डी जेड होती है। ये वैल्यू यहां रखेंगे हम, so d d minus one into v minus six v is equal to zero. और मैं आपको बता दूं इस कंसेप्ट पे मैंने एक वीडियो बना रखा है और वो है homogeneous differential equation second order में, तो आप वो रेफर कर सकते हैं कि मैंने कैसे लिखा, उसके लिए आपको वीडियो देखना पड़ेगा। सो, यहाँ आएगा डी स्क्वायर माइनस डी, और आप देखिए माइनस डी और माइनस कितना आ जाएगा यहाँ पे, ये seven, d square minus sorry minus d minus six v is equal to zero, और आप इसका सी एफ निकालेंगे तो यहाँ आएगा आपके पास m square minus m minus six is equal to zero. तो आप इसके फैक्टर करेंगे तो यह आएगा m square minus three m plus m minus six is equal to zero, sorry three two ज़ा six, so this is two. So यहां से m की जो फैक्टर आएगा वो आएगा m minus three into m plus two is equal to zero. आप यहाँ पे वैल्यू निकालेंगे तो आपके पास m की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, this is three and minus two, तो इसका जो सी एफ आएगा वो आएगा सी वन ई की power three z plus C two e की पावर माइनस टू जेड। और हमने जानते हैं कि ई की पावर जेड को हमने एक्स लिया है, तो हमारे पास जो इसकी वैल्यू आएगी C one x cube plus C two upon x square, और इसका जो पी आई आएगा वो तो आपका क्या आएगा, जीरो आएगा, बिकॉज यहाँ पे राइट हैंड साइड में क्या है, जीरो है। सो फाइनल आंसर v जो होगा वो क्या होगा, यही होगा। यानी ये वैल्यू उठा के हम क्या रखेंगे in equation number by equation number one. So इसका जो कंप्लीट सॉल्यूशन आएगा वो आएगा y is equal to e की power three by four x power two by three into c one x cube plus c two upon x square. So students, इस तरह से हम इन टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। सो, मैंने आपके सामने आज जो मेथड डिस्कस किया वो था Reducible to Normal Form या change of dependent variable method. मेरे वीडियोस आपको कैसे लग रहे हैं, अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें और कमेंट्स जरूर करते रहिए। अगर कमेंट्स करेंगे तो हमें लगेगा कि आप हमारे वीडियोस देख रहे हैं। और मेरा ये जो मुहिम है इसके अंदर मैं आगे नेक्स्ट जो वीडियोस हैं वो भी आपके सामने अपलोड करता रहूँगा। मेरा जो अगला टॉपिक रहेगा वो रहेगा variation of parameter and change, एक मेथड बताया वो मैं आपके सामने बताऊंगा। एंड देन उसके बाद फिर मैं लूंगा आपका partial differential equation, solution of partial differential equation, so वो हम लेने वाले हैं। सो, आ, देखते रहिए वीडियोस एंड अच्छा लगता है तो शेयर करते रहिए। और बाकी में अगर आपको लगता है कि मैं बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ इस चीज़ के लिए तो प्लीज़ आप शेयर करना और कमेंट करना ना भूलें। Thank you for watching my videos, thank you so much.